The internet is full of bro science, fake knowledge, half information or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
सो, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं डॉक्टर एजुकेशन। और दोस्तों आज हम बात करेंगे एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर, वो है आपके पेट के छाले, स्टमक के अल्सर पे आज वार्तालाप करेंगे। और ये भैया ऐसी प्रॉब्लम है जिसको भी गैस होती है, जिसको भी खट्टे डकार आते हैं, जिसके भी पेट में भारीपन लगता है, उसको अल्सर हो सकता है। जब आपके मुंह के अंदर छाले हो सकते हैं, अगर आपके मुंह में छाले होते हैं तो आपके पेट में भी छाले हो सकते हैं। छाले छाले होते हैं और छाले का मतलब होता है गैस अल्सर। stomach ulcer मतलब इसको मेडिकल लैंग्वेज में हम पेप्टिक अल्सर भी बोलते हैं। और इसको दो प्रकार में डिवाइड किया है, पेट में है पेट के अल्सर या इसोफेगस वाली जो पाइपलाइन है वहां के अल्सर्स, उसको गैस्ट्रिक अल्सर्स बोल सकते हैं, और उसके नीचे जो है नीचे वालों को डिओडेनल अल्सर्स बोलते हैं। तो ultimately ulcer is ulcer. Ulcer मतलब गर्म पानी गिर गया हाथ पे तो फुफले बन गए, वो छाला है और वो फट गया और वहां पे एक बहुत ज्यादा डीप बन गया, एसिड गिर गया तो वो अल्सर है। तो अल्सर वही आपके मुंह के अंदर जो होता है, that is called ulcer, that is called छाला। और गैस्ट्रिक या डिओडेनल या पेप्टिक अल्सर्स इसी को बोलते हैं। एसिड पेप्टिक डिजीज भी इसको बोलते हैं। बहुत सारी चीजें होती हैं। ज्यादातर लोगों को जो अल्सर होते हैं वहां पर उसका कारण होता है आपकी ली गई दवा। जी हाँ, आपकी ली गई जो आप पेन किलर लेते हैं उनके वजह से आपको गैस्ट्रिक अल्सर होता है। एनसेड्स या फिर एक बैक्टीरिया होता है जिसका नाम होता है एच पाइलोरी। बहुत लोगों को पता होगा एच पाइलोरी, उसके लिए एच पी किट नामक दवाई ली जाती है पंद्रह पंद्रह दिन के लिए, कभी एक बार कभी दो बार चक्कर काटने पड़ जाते हैं। और <clears throat> जो लोग आर्थराइटिस जैसी बीमारियों पे या ऐसी कोई दर्द वाली बीमारी जिसके लिए दर्द की दवा खाते हैं, वो उनको दर्द की दवा के वजह से कई बार अल्सर्स हो जाते हैं। अल्टीमेटली आपको पेट में जलन होता है, बर्निंग इन the stomach, आपको आ, कभी कभी फैटी चर्बी वाला खाना अगर ज़्यादा खाएं, मसाले वाला ज़्यादा खाएं तो ज़्यादा होगा। कभी कभी एसिड ऊपर आएगा, एसिड रिफ्लक्स होकर हार्ट बर्न होगा, हार्ट अटैक तो नहीं आ रहा ऐसा सोच सकते हो आप। नौजिया हो सकता है आपको, और साथ ही पेट में ब्लोटिंग बेल्चिंग टाइप चीज़ें भी हो सकती है। अगर आपको, लेकिन इसमें ज़्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आपको कभी खून में उल्टी आ जाए, उल्टी में खून आ जाए, यानी कि सॉरी <laughs> उल्टी में खून आ जाए, डार्क कलर का स्टूल्स आ जाए, चक्कर आके बेहोश हो जाए, सांस फूलने लगे, अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस हो, ऐसे में आपको चेकअप जरूर करना है, डॉक्टर के पास जरूर जाना है। याद रखिएगा, H pylori, pain killer और कई सारी ऐसी दवाइयां हैं जो उसके कारण होते हैं। रिस्क फैक्टर आपका स्मोकिंग, अल्कोहल, अनट्रीटेड स्ट्रेस, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेना, एक दिन ढंग से नहीं सोना। कई लोग ने ये नोट किया होगा, एक दिन सोई नहीं अगले दिन अल्सर। स्टूडेंट्स ने नोट किया होगा, रात भर पढ़ाई करी अगले दिन मुंह में छाला। ये होता है, होता है ना, होता है ना, होता है। That's equivalent to पेट में छाला। पेट में भी छाला ऐसी हो सकता है, that is called gastric ulcer. So बहुत स्पाइसी फूड खा लिया, बहुत मसाले वाला खाना खा लिया, रात को ढंग से सोए नहीं, बहुत स्ट्रेस ले लिया, कुछ हो गया प्रॉब्लम, मुंह में छाला, पेट में अल्सर, पेट में गैस, it's very related. इसके वजह से कॉम्प्लिकेशंस क्या आ सकते हैं? बहुत हो गया, बहुत हो गया, बहुत हो गया तो इंटरनल ब्लीडिंग हो सकती है। अल्सर can bleed, वो ब्लड जाके लैट्रिन से मिलेगा और लैट्रिन का कलर डार्क कलर, काला कलर, ऐसा काला कलर आएगा, ऐसा काला, ऐसा काला मतलब एक्टिव अच्छी खासी ब्लीडिंग। हल्का फुल्का brown colour we can not say right now, ऐसा है। सो, इसके वजह से ये हो सकता है। और कभी कभी अल्सर जो है बहुत डीप हो जाए, बहुत डीप हो जाए तो फट भी सकता है, होल कर सकता है, परफोरेशन कर सकता है। तो ये सारे बेसिक हैं। पेप्टिक अल्सर्स कई बार डाइजेस्टिव सिस्टम्स को अफेक्ट कर सकते हैं और इवन इन्फ्लामेशन करके सूजन कर सकते हैं आसपास के एरिया में। सूजन करके वो एरिया लिटरली उसके अंदर से रास्ता बंद हो सकता है, तो it can actually block the way also. And बहुत रेयर है, लेकिन क्रोनिक अल्सर अगर हो रहा है, अल्सर ही अल्सर, अल्सर ही अल्सर, सालों साल लगे रखे ख्याल अल्सर, तो हर बार अल्सर बार बार होने से, उस एरिया में इन्फ्लामेशन बार बार होने से आपके अगर कहीं जेनेटिकली आपको कैंसर के चांसेस होने हैं तो वहां पर कैंसर का चांस बढ़ सकता है। याद रखिए, it's not like उससे कैंसर हो जाएगा, it's not like it's like कि इन्फ्लामेशन जहां होगा, है ना, अगर आग लगनी है तो गर्म एरिया में लगेगी ना, वैसी बस ऐसा है। आग लगनी जरूरी नहीं है, है ना, ऐसा है। सो प्रिवेंशन बहुत जरूरी है भैया और ट्रीटमेंट बहुत जरूरी है। प्रिवेंट क्या करोगे? एच पाइलोरी नामक बैक्टीरिया को प्रिवेंट करना फिलहाल पॉसिबल नहीं है, लेकिन अगर आपको ये food to food and water से ट्रांसमिट होता है तो गंदे फूड, गंदे खाना, भाई गोलगप्पे, जय माता दी, let's rock, ना खाओ ज़्यादा बाहर का खाना, फिर वो है। और बाहर का जो अनहाइजीनिक फूड है वो कम खाइए, ना खाइए। दूसरा, पेन किलर अवॉइड करिए, दर्द के कारण को ठीक करिए, डॉक्टर से बात करिए, अच्छे डॉक्टर से ढूंढना आपकी जिम्मेदारी है। और गैस की गोलियां खा सकते हैं गैस्ट्रिक अल्सर्स के लिए, उसके लिए मेडिकेशंस ले सकते हैं। स्ट्रेस अवॉइड करिए भैया, relaxation is important, stress prevention is important, deep breathing is important. अच्छी नींद के लिए योगा, मेडिटेशन और एक्सरसाइज is good. Melatonin नामक मेडिकेशन ले सकते हैं, प्रोबायोटिक ले सकते हैं अगर आपको लग रहा है कि नहीं आराम नहीं आ रहा है, then those things can actually actually work very nicely. Treatment क्या करोगे? देखो अल्सर है तो अल्सर का ट्रीटमेंट बहुत सिंपल है, आपको अल्सर खुद ही ठीक होता है, it's a simple thing. Ulcer ने खुद ठीक होना है, मगर भैया प्रॉब्लम is कि it take some time.
दो हफ्ते एक हफ्ता लगता है। यहाँ छाला होता है तो यहाँ से खा लेते हो, अपने आप ठीक हो जाता है, है ना, थोड़े दिनों बाद, एक हफ्ता दो हफ्ते बाद। बट the problem is कि पेट के अंदर, स्टमक के अंदर अगर अल्सर है या डिओडेनम में अगर अल्सर है तो वहां पे क्या करें, खाना तो खाना पड़ेगा ना, खाना बंद थोड़ी कर दोगे। तो खाना अगर बंद नहीं करोगे तो अल्सर को ठीक कैसे करेंगे? तो उसके लिए एक अल्सर प्रोटेक्टिव एजेंट आता है, ऐसा एजेंट है सुक्राफिल नामक, जिससे कि हम क्या कर सकते हैं, हम अल्सर को कवर कर सकते हैं, उसके ऊपर कोटिंग कर सकते हैं। यानी अगर जब भी हम खाएं, जब भी खाना खाएं तो अल्सर के ऊपर एक कोटिंग कर लें, कवर कर लें। उस कवर के वजह से वो खाना अल्सर को लग के नहीं जाएगा, अल्सर छिलेगा नहीं, अल्सर पे नुकसान नहीं होगा और अल्सर अपने आप हील हो जाएगा। So number one treatment is ulcer protective agent called as Sucrafil. Sucrafil O, Sucrafate, Sucra, ऐसी दवाइयां नाम है। उसके बाद जो दूसरी चीज आएगी कि अल्सर पेट में है या फूड पाइप में है या ऐसी जगह है जहां पर एंजाइम्स है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स हैं या स्टमक का एसिड है। डिओडेनम में भी पेनक्रियाज की, गॉल ब्लैडर के एंजाइम्स आते हैं जो कि एसिड होता है। सो एक एसिड के प्रेजेंस में आपको अल्सर है। अल्सर और एसिड एक अच्छा कॉम्बिनेशन नहीं है। अल्सर पे एसिड लगेगा तो क्या होगा, और ज्यादा गहरा होगा, जलन होगी, जय महाकाल। तो ऐसे में एसिड कम करने की दवा खाई जाती है, रेबेप्राजोल, पेंटोप्राजोल, याद है, प्रा खाया जाता है। You have to have to bring your big brother प्रा, तो प्राजोल को अंदर डालना पड़ता है। एबे रेबेप्राजोल या pantoprazole is esomeprazole and prazole, this is the medicine. और there is something called as D for domperidone, Pantocid D, Pantocid D S R. D क्या करता है, डी क्या करता है, वहां से एम्प्टिंग फास्ट कर देता है कि चलो खाना आया आया आया, आपने अल्सर पे प्रोटेक्टिव कवर लगाया, वहां से प्यार से नीचे आ गया, एसिड थोड़ा कम बनवाया because of your pra rabeprazole, and वो एसिड के बाद वो खाना जो है जल्दी जल्दी नीचे चला गया। सो, क्या होगा, stomach gets little relaxation time and it heals. Second thing क्या चाहिए हीलिंग के लिए, मान लो फिर भी अल्सर जा है, पानी एसिड है और आपने दबा के खाना खा लिया, भैया अल्सर कम है या ज्यादा है, एसिड डाइल्यूटेड है या जो भी है, एसिड लगेगा तो जलेगा ना। सो ज्यादातर अल्सर स्टमक के ऊपरी हिस्से में होते हैं, तो स्टमक को पूरा भरना नहीं है, स्टमक को पूरा भरना नहीं है, ग्लास आधा आधा, इसलिए स्मॉल फ्रीक्वेंट मील, जितना खाना खाते हो अद्धा खाओ, चप्पा खाओ, चप्पा मीन्स क्वार्टर, अद्धा खाओ या चप्पा खाओ, एक बार में चार चार घंटे में खाना खाओ, स्मॉल फ्रीक्वेंट मील्स। और बेस्ट डाइट होती है ब्लांड डाइट। ब्लांड डाइट का वीडियो मेरा अलग से बना हुआ है, देख लेना, सर्च मार के bland diet by doctor education on YouTube. इस तरह से आप अल्सर की ठीक कर सकते हो। डिओडेनल अल्सर है तो साथ में आपको चाहिए बहुत सारा फाइबर, इसबगोल नामक फाइबर या फिर बहुत सारा फाइबर अगर आप खाएंगे तो होगा क्या, जो गॉल ब्लैडर से आ रहा है एसिड, जो पेनक्रियास से आ रहा है, उसको फाइबर थोड़ा डाइल्यूट कर देगा, अल्सर के ऊपर लगेगा नहीं। फाइबर बहुत सारा चाहिए and still you need bland diet. जब ऑयल ही नहीं जाएगा, ऑयल कम जाएगा, ऑयल नहीं लेना है, फिर ऑयल लाता है तो बाइल निकलता है, आपका पेनक्रिया पेनक्रिया के लाइपेज अमाइलेज निकलते हैं, उसके स्टिमुलेशन कम होगा तब ठीक होगा। तो ये सारा बेसिक इंपॉर्टेंस है। और इसके साथ जरूरी है जो एक इंपॉर्टेंट हम खाते रहे हैं मुंह के छाले के लिए, बीकासूल, याद है? बीकासूल, बीकासूल, B complex, B complex vitamin आपके इंटरनल स्किन के हीलिंग के लिए बहुत जरूरी है, इसलिए एक मल्टीविटामिन साथ में लेना बी कॉम्प्लेक्स, चाहे बीकासूल ले लो, सबसे सस्ती सुलभ टिकाऊ, दो महीने के लिए एक गोली रोज, बहुत कमी है आपकी, दो गोली ले लो, या कोई भी मेगान्यूरॉन ओडी प्लस, न्यूरोबियन, ऐसे कोई भी बी कॉम्प्लेक्स का एक मल्टीविटामिन ले लो। बस इतना ही ट्रीटमेंट है, अल्सर आपका पक्का ठीक हो जाएगा, मगर अगर समझोगे तो। So this is all about ulcer. Thank you so much. आपको अगर पसंद आया वीडियो तो दबा के शेयर मारिएगा, लोगों को ये इंफॉर्मेशन काम आएगी। Thank you so much. This is Doctor Paramjeet, you are watching Doctor Education. Stay connected, stay healthy.